हे गाइस, देखो अगर मान लेते हैं किसी कंपनी का रियल वैल्यू बताया जा रहा ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ और वो भी मान लेते हैं कि वन नाइन्टी रुपीज़ के बाजू में मिल रहा है, तो क्या ये हमारे लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है? क्या हम बोल सकते हैं कि ये एक अंडर वैल्यूड स्टॉक है? तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जिसका इंट्रिंसिक वैल्यू, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो अगर आप गूगल में सर्च कीजिएगा, आप गूगल में सर्च कीजिएगा तो यहाँ पर क्या आएगा, intrinsic value. Intrinsic value is an estimate of the actual true value of a company. मतलब ये जो इंट्रिंसिक वैल्यू होता है वो कंपनी का ट्रू वैल्यू होता है, लेकिन एग्जैक्ट नहीं होता। ये क्या होता है कि मतलब एक एस्टिमेटेड, एस्टिमेटेड का मतलब एक अनुमान लगाया जाता है। देखो मैं आपको बता दूं, तीन लोग खड़े होते हैं, तीन लोग आपके सामने तीन लोग खड़े हैं, एक जो बहुत मोटा इंसान है, ठीक है, जो बहुत मोटा है, दूसरा जो बिल्कुल पतला है, ठीक है, तीसरा जो थोड़ा एवरेज है। एवरेज का मतलब भाई हाँ वो ठीक ठाक है, ओके ओके भाई ये ठीक ठाक है। तो आपको पता चल रहा है ना, देखने से पता चला ना कि हाँ भाई इसका थोड़ा ज़्यादा वेट होगा, इसका थोड़ा कम वेट होगा, ये हेल्दी है, ठीक है, ओके करके। तो इसको बोलते हैं एस्टिमेटेड। ये हम अंदाज़ा लगा रहे हैं। आप बोल सकते हो क्या कि इनका वेट, एग्जैक्ट वेट कितना है? क्या इसका भी किसी का इंसान को देख के आपके सामने में आपके फ्रेंड्स जो हैं, आपके जितने भी फ्रेंड्स होंगे या कोई भी होगा फैमिली में, तो आप देख के बता सकते हो केवल देख कर कि इसका एग्जैक्ट वेट क्या है। नहीं, लेकिन आप देख के इतना ज़रूर बता सकते हो हाँ फोर्टी होगा, फिफ्टी होगा, एटी होगा या थर्टी होगा, आप बता सकते हो। तो उसको बोलते हैं भाई एस्टिमेटेड। तो कंपनी का एस्टिमेटेड ट्रू वैल्यू आपको बताया जा रहा है कंपनी का। ये रहा आपके सामने लेटेस्ट क्वार्टर है, one thousand two hundred forty three rupees का इसका इंट्रिंसिक वैल्यू बताया जा रहा है। कंपनी आपको देखने में मिल रहा है वन नाइन्टी थ्री रुपीज़ में ही आपको कंपनी का प्राइस देखने में मिल रहा है। देख लीजिए इंट्रिंसिक वैल्यू है ये। तो मैंने आपको इंटरनेट में दिखाया इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है, आप लोगों ने आराम से पढ़ा, एग्जांपल भी मैंने आपको दिया। और ये Market प्राइस बताया जा रहा। Market प्राइस का मतलब जो Market में Market प्राइस क्या होता है ना कि डेली दस परसेंट ऊपर जाता है, कभी पाँच परसेंट नीचे आ गया, एक हफ्ते में तीस परसेंट गिर गया, मतलब हर दिन फ्लक्चुएट होता रहता है। तो इस वजह से आप हर दिन का ये देखिए, ये चेंजेस भी आपको डेली का चेंजेस भी आपको बताया जा रहा है और करंट Market प्राइस भी आपको बताया जा रहा है। और यहाँ पर अगर आप फंडामेंटल मीडियम टर्म देख लो, टेक्निकल नियर टर्म देख लो, दोनों में आपको बताया जा रहा है स्ट्रॉन्ग बाय करना है। कंपनी का नाम नहीं देखना चाहोगे आप लोग, कंपनी का नाम है Rain Industries, देख लीजिए आपके सामने कंपनी का नाम। तो कंपनी ये है जिसका one ninety three rupees price चल रहा है। अब लाइफ टाइम का चार्ट देखिए तो ये अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे, और कई बार तो ये स्टॉक भाई जब जंप मारता है तो काफ़ी ऊपर लेवल तक जंप मारता है। और कितना परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया था ये कंपनी जब अंडर वैल्यूड था, ये कंपनी ने आठ सौ परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिया था, वो भी केवल कुछ पलों में। यहाँ पर देख लीजिए जब भागना शुरू किया था तो, और सेम वापस गिर चुका है। और सेम देख लीजिए ये अपने इंट्रेंसिक वैल्यू से भी कई गुना नीचे मिल रहा है ये स्टॉक। पहले ये स्टॉक ऊपर गया था, ठीक है, अभी दोबारा। और ये इंट्रेंसिक वैल्यू मैं आपको बता दूं एवरी क्वार्टर में चेंज होता रहता है, क्वार्टर वन टू थ्री फोर, हर क्वार्टर में इंट्रेंसिक वैल्यू चेंज होता रहता है। अब ये मत समझिए कि सर ये बारह सौ रुपये का शेयर है, आज तक तो ये स्टॉक वहाँ तक गया ही नहीं। नहीं नहीं नहीं, ये मत सोचिए, हर क्वार्टर में। अब जो नेक्स्ट क्वार्टर में जो रिजल्ट आने वाला है ना, हो सकता है कि वहाँ इंट्रेंसिक वैल्यू थोड़ा घट जाए, या ये भी हो सकता है स्टॉक का प्राइस ऊपर चल जाए, या कंपनी का थोड़ा वैल्यूएशन बदल जाए। तो ये क्या होता है ना, अप टू डेट रहना है। अभी देखिएगा तो क्या होता है, तीन तीन महीने में लोगों का वेटेज, वेट में कभी कभी चेंजेस भी आ जाते हैं, आते कि नहीं आते? बिल्कुल आ जाते हैं। तो सेम कंपनी भी वही होता है। और जो फंडामेंटली मजबूत कंपनी का मतलब, मतलब क्या होता है, वेट गेन करना। मतलब एक इंसान को अगर मान लेते हैं कि एक इंसान मान लेते हैं कि किसी भी तरीके से एटी के जी का है, भाई उसको बोल दो, बोल दो कि भाई कल के डेट में ही एक हफ्ते के अंदर आपको जो है ट्वेंटी के जी वेट कम कर लेना है। ये मतलब मैं आपको बताऊंगा कि सौ में से एक इंसान कर पाता है, लेकिन नहीं कर पाते लोग। तो वेट एक ऐसी चीज़ है जिसको मतलब मैं आपको बोलूँगा लूज़ करना बहुत मुश्किल होता है, है कि नहीं है? कुछ एक या दो पर, एक या दो परसेंट लोग कर पाते हैं, सब नहीं कर पाते हैं। तो फंडामेंटली मजबूत कंपनी ऐसी होती है जो एक जगह चला जाता है तो फिर वहाँ से गिरता ही नहीं है। Integrated producer of carbon cement, तो ये सारी चीज़ों के लिए कंपनी काम करती है। हेड क्वार्टर भारत में आपको देखने को मिल रहा है। और उसके साथ साथ कंपनी ये देखिए अपने बारे में जानकारी दे रही है, इनके पास मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ क्या है, कहाँ कहाँ कंपनी काम कर लेती है। टोटल ये एट कंट्रीज़ में फैली हुई है। एटीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी यहाँ पर कंपनी में आपको देखने को मिल जाता है। और भी मतलब यह कंपनी का जो एक्सपेंशन प्लान होता है, एक्सपेंशन प्लान का मतलब मान लेते हैं कि कभी कोई प्रोडक्ट जो है मैं इस बार मैंने सौ करोड़ का बनाया, लेकिन अगली बार मुझे सौ से कम से कम तो एक सौ बीस करोड़ करना है। ऐसा नहीं है कि एक सौ से मान लेते हैं कि दो सौ, तीन सौ या चार सौ का अपना टारगेट रखेंगे, धीरे धीरे इनिशियली वो धीरे धीरे बढ़ाते हैं अपना टारगेट। कार्बन प्रोडक्ट सेगमेंट से 66 परसेंट तक का रेवेन्यू जनरेट कर लेती है। कंपनी बोल रही है कि वर्ल्ड लार्जेस्ट, यहाँ पे देख सकते हो, producer of coal tar pitch, C T P इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है, मतलब वर्ल्ड का, मतलब काफ़ी अच्छा है मतलब कंपनी की कैपेसिटी। और सेकेंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग आपको जो बताया जा रहा है कैल्शियम पेट्रोलियम कोक, जो शॉर्ट फॉर्म में इसका दिया गया है सी पी सी। तो ये सारा काम जो है कंपनी यहाँ पर काम करती है। और जो मटेरियल सेगमेंट मैंने आपको बताया उससे 26 परसेंट का रेवेन्यू जनरेट कर लेती है कंपनी। सीमेंट से 8 परसेंट का रेवेन्यू आता है। सीमेंट इनका कोर बिजनेस नहीं है लेकिन फिर भी आ जाता है। कहाँ कहाँ से कंपनी कितना पैसा कमाती है यार, कहाँ कहाँ पर इनका बिजनेस है, मैंने आपको बताया ना पूरे एट कंट्री में कंपनी फैली हुई, तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा फोर्टी परसेंट कहाँ से, यूरोप से फोर्टी परसेंट, और यहाँ देख सकते हो फॉलोड बाई एशिया से ट्वेंटी परसेंट, यू एस ए से नाइनटीन परसेंट, रेस्ट नॉर्थ अमेरिका से ट्वेल्व परसेंट, और भी आपको मिडिल ईस्ट से सिक्स परसेंट है, अफ्रीका से टू परसेंट है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से वन परसेंट है। तो ये पूरे वर्ल्ड में कंपनी अच्छा खासा बिजनेस कर रही है। Market कैप कंपनी का केवल six thousand four hundred ninety five crore है। ये देख के पता चलता है कि हाँ, अगर कंपनी अच्छे लेवल पे काम करती है तो कल की डेट में कंपनी का Market कैप अगर फिफ्टी थाउजेंड करोड़ भी होता है तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। बहुत सारे कंपनियों का market cap more than टू लाख थ्री लाख है, जो छोटे छोटे भी हैं, तो इसका भी तो आराम से हो सकता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। थोड़ी बहुत कंपनी आपको डिविडेंड देती है जो कि zero point five two percent है, थोड़ा ही है लेकिन चलेगा। प्रमोटर्स की हाल चाल देख लेते हैं। प्रमोटर्स के पास केवल फोर्टी वन परसेंट हिस्सेदारी है, एक भी शेयर प्लेज नहीं है और ना ही एक शेयर उन्होंने खरीद रखा है। ये है चार्ट पैटर्न। ये चार्ट पैटर्न आपको बताया जा रहा है कि स्टॉक यहाँ से बाउंस बैक ले सकता है बड़े लेवल पे। कुछ डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने भी काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी खरीदी है या फॉरेन वालों ने, हम्म, यहाँ पर आपको पता चलेगा, देख लीजिए, देख लीजिए डोमेस्टिक और फॉरेन दोनों ले। तो फॉरेन वाले के पास पहले बीच में उन्होंने सारा माल बेच दिया था, दस परसेंट के बाजू में था। अब दस परसेंट से देखिए सोलह परसेंट हो चुका है। पिछले क्वार्टर में भी फॉरेन वाले ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। अब डोमेस्टिक वाले की बात कर लेते हैं तो पहले इनके पास कुछ भी नहीं था, जीरो पॉइंट जीरो नाइन मतलब पूरा खत्म, जीरो होल्डिंग था। आज के रेट में देख लीजिए वन पॉइंट सिक्स फोर है। तो खरीदने वाले लोगों ने खरीदा, पब्लिक के पास पहले forty three, forty four percent, forty six percent तक था, फोर्टी एट परसेंट तक था, लेकिन अब देखिए केवल फोर्टी वन परसेंट बचा है। तो पब्लिक से लोगों ने माल खरीदा है, ना कि पब्लिक को माल बेचा गया है। और वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको किसके बारे में नॉलेज दिया, इंट्रिंसिक वैल्यू के बारे में। और चलिए साथ साथ में मैं आपको बुक वैल्यू का भी नॉलेज दे ही देता हूँ। होता क्या है, आपके सामने देखो पड़ा हुआ रहता है नॉलेज, चीज़ें लिखी रहती है लेकिन हमें समझ में नहीं आता। तो यहाँ पर बताया गया the book value of company is the net difference between that companies, यहाँ पे देख सकते हो that companies total asset and total liability. Company का जो टोटल असेट है, मान लेते हैं कंपनी के पास सौ रुपये का टोटल असेट है और कंपनी के पास मान लेते हैं पचास रुपये का लाइबिलिटी है, तो कितना बचा भाई, पचास रुपये बचा। मान लेते हैं कंपनी के पास सिक्सटी रुपीज़ का लाइबिलिटी है, सौ रुपये का कंपनी का वैल्यू है और कंपनी ने सिक्सटी रुपीज़ लोन ले रखा, तो लोन तो वापस करना पड़ेगा ना। अगर कंपनी कहीं किसी तरीके से लिक्विडेट हो जाती है, लिक्विडेट का मतलब कंपनी बिकने के तगार पे आ चुकी है, तो मान लेते हैं कंपनी अगर क्या पूरा अगर सौ में से सिक्सटी रुपीज़ अगर दे देते हैं तो जो फोर्टी रुपीज़ बचता है, तो क्या ये शेयर होल्डर्स के पास रियल वैल्यू कितना आएगा, फोर्टी रुपीज़। अब इसको डिवाइड करके देखेंगे कि भाई पर शेयर का हिसाब कितना है, और पर शेयर के हिसाब से भाई हमने एक शेयर में, एक शेयर हमने पाँच रुपये में खरीद रखा है, तो बेचने के बाद जो कंपनी जब बिकेगी उनका लिक्विडेशन होगा तो हमें कितना बचेगा, पाँच रुपये में से क्या हमें एक रुपये वापस मिलेगा, दो मिलेगा, तीन मिलेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखा जाता है। कंपनी का असेट देखा जाता है क्या है क्या नहीं है, शेयर होल्डर्स के बारे में asset the share holders of that company would receive if company, यहाँ देख सकते हैं वेयर टू बी लिक्विडेट। तो ये होता है बुक वैल्यू। और स्टार्टिंग में मैंने आपको जानकारी दी इंट्रिंसिक वैल्यू के बारे में। तो अगर आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ये दोनों चीज़ें ज़रूर देखिएगा। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो। डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।